नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel DP Akash vlog में। दोस्तों आज हम बात करेंगे Delhi police constable driver part 27 के बारे में। दोस्तों वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना तथा चैनल को सब्सक्राइब भी करना। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 138। यह सड़क मार्ग के किस क्षेत्र को बताता है? ऑप्शन ए नदी घाट, ऑप्शन बी नदी पुल, ऑप्शन सी रेल पुल, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि कॉलम में एक नाव छपी है, तो ये क्या बताती है? ऑप्शन ए नदी घाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ उनतालीस, यह किसका संकेत है? ऑप्शन ए मानव रहित रेल फाटक, option B railway halt, option C बाजार, ऑप्शन डी कॉलेज। तो दोस्तों आप देख रहे हैं ये जो ब्रैकेट है इसमें एक चिन्ह छपा है जिसमें ट्रेन छपी हुई है ये, तो ये क्या बतलाता है? ये बताता है कि यह मानव रहित रेलवे फाटक है, मतलब यहाँ पे रेलवे का कोई कर्मचारी नहीं है। दोस्तों एक डाउट क्लियर कर दूं, अगर कॉलम में ट्रेन छपी है तो उसका क्या मतलब होगा कि ये मानव रहित है, मतलब यहाँ रेलवे का कोई कर्मचारी नहीं है। और अगर ऐसे करके पटरियाँ बनी होती हैं तो उसका क्या मतलब होता है कि आगे जो रेलवे फाटक है वहाँ पे रेलवे का कर्मचारी है, वहाँ सिक्योरिटी गार्ड आपको मिलेगा। तो जो ये, ये वाला जो होता है मानव रहित होता है, वहाँ हमारी जिम्मेवारी बनती है कि अपनी वाहन को खड़ा करके स्लो करके वहाँ आसपास दोनों साइड देख के कि ट्रेन आ रही है या नहीं आ रही, वो हमारी खुद की जिम्मेवारी बनती है, तब वहाँ से सावधानपूर्वक निकलना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 140, यह किस प्रकार के सड़क मार्ग का संकेत है? ऑप्शन ए तिरास्ता, ऑप्शन बी बाएं जाने का, ऑप्शन सी दाएं जाने का, ऑप्शन डी रास्ता बंद होने का। तो दोस्तों आप देख रहे हैं टी बना हुआ है, इसका क्या मतलब है? ऑप्शन ए तिरास्ता, मतलब तिराहा, आगे तिराहा है या तिरास्ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 141, यह किस प्रकार के क्षेत्र को बताता है? ऑप्शन ए हॉर्न बजाने का क्षेत्र, ऑप्शन बी हॉर्न वर्जित क्षेत्र, option C bus stop, option D इनमें से सभी। तो ये क्या बताता है दोस्तों, आप देख रहे हैं हॉर्न, हॉर्न छपा हुआ है और वो क्रॉस है, तो इसका क्या मतलब है? हॉर्न वर्जित क्षेत्र, ऑप्शन बी सही होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है 142, यह किस चीज़ को करने से मना करता है? ऑप्शन ए गाड़ी तेज चलाने से, ऑप्शन बी गाड़ी पास करने से, ऑप्शन सी गाड़ी पार्क करने से, ऑप्शन डी किनारे जाने से। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे इसमें कि ब्रैकेट में एक एरो का निशान है और साइड से भी एक निशान है ऐसे करके। ये जो होता है ये होता है ओवरटेक करने का। तो ये क्या बताता है, इसका मतलब है गाड़ी पास करने का, ये गाड़ी पास करने का निशान है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 143, यह किस प्रकार की रफ्तार को बताती है? ऑप्शन ए रफ्तार की पाबंदी के खत्म होने को, ऑप्शन बी रफ्तार की पाबंदी को लागू करने को, ऑप्शन सी रफ्तार के कम करने को, ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए रफ्तार की पाबंदी को ख़त्म करने को। जैसे ये होता है कि जहाँ पे रफ्तार क्या रोड पे चलते टाइम बहुत सारे सिंबल आपको मिलते हैं स्पीड लिमिट के और स्टॉप के, तो ये जो जहाँ चिन्ह मिल जाएगा इसके बाद क्या है आपको कोई बाउंडेशन नहीं है, आप अपने हिसाब से गाड़ी चला सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 144, किस, यह किस तरह से गाड़ी चलाने का संकेत है? ऑप्शन ए धीरे धीरे, ऑप्शन बी रेंगते हुए, ऑप्शन सी सावधानीपूर्वक, ऑप्शन डी सड़क नियम का पालन करते हुए। तो इस पे लिखा है दोस्तों डेड स्लो, तो इसका क्या मतलब है? ऑप्शन ए धीरे धीरे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 145, यह सड़क मार्ग के किसका होने का संकेत है? ऑप्शन ए मकान, ऑप्शन बी रेलवे फाटक, ऑप्शन सी नदी पुल, ऑप्शन डी जेल। दोस्तों इसमें देख रहे हैं ऐसे ऐसे पटरियां बनी हैं, तो अभी पिछले क्वेश्चन में बताया था कि ये किस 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 संकेत को दर्शाता है? ऑप्शन बी रेलवे फाटक को, मतलब सिक्योरिटी वाला, जहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड होगा, जहाँ रेलवे का कर्मचारी होगा, ये उस वाले रेलवे फाटक को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 146, यह किस प्रकार के सड़क मोड़ को बताता है? ऑप्शन ए उल्टे मोड़ दाएं, ऑप्शन बी उल्टा मोड़ से बाएं, ऑप्शन सी उल्टा मोड़ से सीधा मोड़ से दाएं, ऑप्शन डी सीधा मोड़ से बाएं। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे कि ये उल्टा मोड़ है और दाईं तरफ मुड़ा हुआ है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? उल्टा मोड़ से दाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह किस चीज़ का संकेत है? ऑप्शन ए जंगल होने का, ऑप्शन बी दिशा सूचक, ऑप्शन सी व्यायामशाला, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन बी दिशा सूचक। ये ऐसे करके एरो का निशान है तो ये इधर की दिशा को इंडिकेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 148, यह किस ओर के मोड़ को दर्शाता है? ऑप्शन ए बाएं, ऑप्शन बी सीधे, ऑप्शन सी पीछे, ऑप्शन डी दाएं। तो दोस्तों ऐसे ये क्या है, एट फोर मतलब 148 में दिया गया है कि ऐसे करके और ऐसे बाएं तरफ है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए बाएं, बाएं ओर के मोड़ को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 149, यह टेढ़ी मेढ़ी सड़क से किधर जाने का संकेत है? ऑप्शन ए दाएं, ऑप्शन बी बाएं, ऑप्शन सी सीधा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी बाएं। ऐसे करके ऐसे टेढ़ी मेढ़ी है और बाएं तरफ मुड़ी हुई है, तो इसका क्या सही आंसर है? टेढ़ी मेढ़ी सड़क बाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 150, यह किस ओर के मोड़ को दर्शाता है? ऑप्शन ए बाएं, ऑप्शन बी दाएं, ऑप्शन सी सीधे, ऑप्शन डी पीछे। तो दोस्तों सिंपल है, दाएं तरफ मुड़ा हुआ है तो किस ओर के दर्शाता है? ऑप्शन बी दाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 151, यह टेढ़ी मेढ़ी सड़क से किधर जाने का संकेत है? ऑप्शन ए बाएं, ऑप्शन बी दाएं, ऑप्शन सी सीधा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देख रहे होंगे टेढ़ा मेढ़ा है और किधर साइड है? दाईं साइड में बना हुआ है, तो क्या होगा इसका सही आंसर? ऑप्शन बी दाएं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ बावन, कुछ सड़कों पर लगी केवल लाल बत्ती का क्या अर्थ है? ऑप्शन ए, गाड़ी ले जाने के लिए सड़क खुली नहीं है। ऑप्शन बी, अधिक भीड़भाड़ की जगहों पर यातायात पूर्णतः प्रतिबंधित है। ऑप्शन सी, सड़क पर कोई काम चल रहा है। ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ तिरपन, ट्रैफिक सिग्नल में लाल बत्ती कहाँ पर होती है? ऑप्शन ए सबसे ऊपर, ऑप्शन बी मध्य में, ऑप्शन सी नीचे, ऑप्शन डी कहीं भी। तो दोस्तों आपने देखा होगा कि जो रेड लाइट होती है, लाल बत्ती जो होती है वो सबसे ऊपर होती है, और मध्य में कौन सी होती है? मध्य में होती है येलो लाइट, एम्बर बत्ती, और सबसे नीचे होती है ग्रीन लाइट, मतलब हरी बत्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ चौवन, ट्रैफिक सिग्नल में पीली अंगारी बत्ती मध्य में होती है जबकि हरी बत्ती होती है। ऑप्शन ए सबसे नीचे नीचे होती है, ऑप्शन बी ऊपर होती है, ऑप्शन सी कहीं भी होती है, ऑप्शन डी कह नहीं सकते। तो दोस्तों हरी जो ग्रीन लाइट होती है मतलब हरी बत्ती होती है, वो कहाँ होती है? वो होती है सबसे नीचे, और मध्य में होती है, इसमें दिया गया ये जो होती है पीली बत्ती कहाँ होती है? मध्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ पचपन, बसों के अगले पिछले टायरों में कितनी हवा भरना उपयुक्त होता है? ऑप्शन ए पैंतालीस से पिचहत्तर पाउंड, ऑप्शन बी पचास से अस्सी पाउंड, ऑप्शन सी पैंतीस से पैंसठ पॉइंट पाउंड, ऑप्शन डी पैंसठ से पचानवे पाउंड। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए पैंतालीस से पिचहत्तर पाउंड। अगले और जो पिछले टायर होते हैं बस के सेम ही होते हैं, इक्वल होते हैं, तो उनमें दोनों टायरों में सेम हवा आएगी, मतलब पैंतालीस से पिचहत्तर पाउंड के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है एक सौ छप्पन, रनिंग रिपेयर टूल्स लगभग कितने होते हैं? ऑप्शन ए दस, ऑप्शन बी पंद्रह, ऑप्शन सी बीस, ऑप्शन डी पच्चीस। तो रनिंग रिपेयर टूल्स, गाड़ी में रिपेयरिंग के लिए टूल्स की भी जरूरत पड़ती है, तो वो टूल्स कितने प्रकार के होते हैं? बीस प्रकार के, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ सत्तावन, निम्न में से किन स्थितियों में गाड़ी की चाल 20 किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक नहीं होनी चाहिए? ऑप्शन ए किसी भी जुलूस से निकलते हुए, ऑप्शन बी सड़क मरम्मत कर रहे मजदूरों से आगे निकलते हुए, ऑप्शन सी फौजी पुलिस दस्ते से आगे निकलते समय, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। इन सारी कंडीशन में क्या होना चाहिए कि गाड़ी की स्पीड 20 किलोमीटर प्रति घंटे से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ अट्ठावन, इंजन के ढक्कन खोलने बंद करने के लिए निम्न में से किसकी व्यवस्था होती है? ऑप्शन ए लीवर की, ऑप्शन बी हुक की, ऑप्शन सी स्प्रिंग की, ऑप्शन डी गरारी की। तो जो इंजन का जो ढक्कन होता है दोस्तों उसे खोलने के लिए किसकी व्यवस्था बनी होती है? ऑप्शन ए लीवर की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ उनसठ, ड्राइविंग सीट के सामने वाले पारदर्शी कांच को कहा जाता है। Option A hot shield glass, option B wind shield glass, option C winter shield glass, option D इनमें सभी। तो जो सामने वाला जो कांच होता है, जो शीशा होता है, उसे क्या बोलते हैं? Option B wind shield glass. Next question है एक सौ साठ, विंड शील्ड ग्लास कैसे होते हैं? Option A unbreakable, option B breakable, option C tinted, option D इनमें से कोई नहीं। तो विंड शील्ड ग्लास जो होते हैं, जो सामने वाले गाड़ी के सामने वाले शीशे होते हैं, वो कैसे होते हैं? ऑप्शन ए अनब्रेकेबल, मतलब वो टूटते नहीं हैं, उन पर एक लेमिनेशन की ले, लेयर चढ़ी होती है। अगर उसे तोड़ने की कोशिश करोगे तो वो कांच डायरेक्ट टूटता नहीं है, उस लेमिनेशन में फंसा रह जाता है, जिससे कि सामने बैठे हुए जो ड्राइवर और बराबर में बैठा बंदा होता है उसे कोई हानि या क्षति नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ इकसठ, front parking and direction indicator lamp कहाँ स्थित होती हैं? ऑप्शन ए गाड़ी के अगले भाग में, ऑप्शन बी गाड़ी के मध्य भाग में, ऑप्शन सी गाड़ी के पिछले भाग में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जैसा कि क्वेश्चन में बोल रहा है कि फ्रंट पार्किंग, फ्रंट का मतलब सामने या अगले भाग में, तो इसका सही आंसर क्या होगा? गाड़ी के अगले भाग में। जो डायरेक्शन होती है फ्रंट पार्किंग और डायरेक्शन के जो इंडिकेटर होते हैं वो गाड़ी के अगले भाग में दिए गए होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ बासठ, गाड़ियों के नंबर भली प्रकार से पढ़े जाएँ, इसके लिए नंबर प्लेट पर लैंप लगाया जाता है। ऑप्शन ए पिछले भाग में, ऑप्शन बी बगल के भाग में, ऑप्शन सी अगले भाग में, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों देखा होगा कार में या गाड़ी में जो नंबर प्लेट लगी होती है उसके पीछे बहुत छोटी सी लाइट लगी होती है, किस कौन से कौन से पार्ट में? पीछे वाले भाग में। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए पिछले भाग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ तिरसठ, गाड़ियों में डायरेक्शन इंडिकेटर होता है। ऑप्शन ए केवल आगे, ऑप्शन बी केवल पीछे, ऑप्शन सी आगे एवं पीछे दोनों, ऑप्शन डी कहीं भी हो सकता है। तो इंडिकेटर देखा होगा दोस्तों, आगे और पीछे दोनों साइड होता है, बाइक में भी, कार, ट्रक जो भी है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी आगे एवं पीछे दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ चौंसठ, इंजन चालू रखने के लिए क्या क्या सावधानियां होनी चाहिए? ऑप्शन ए इंजन के चालू न होने की स्थिति में एक्सीलेटर पर पाँव नहीं रखना चाहिए। ऑप्शन बी इंजन ठंडा हो या गाड़ी बंद रहे तो इंजन एकदम चालू नहीं करना चाहिए। ऑप्शन सी एक्सीलेटर को क्रम से दबाना चाहिए। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। ये सारी कंडीशंस हमें फॉलो करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ पैंसठ, गाड़ियों के पार्किंग ब्रेकों को कैसे खोला जाता है? ऑप्शन ए चाबी लगाकर, ऑप्शन बी गियर लगाकर, ऑप्शन सी धक्का लगाकर, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी से। तो देखा होगा दोस्तों जो हैंड ब्रेक होते हैं, पार्किंग ब्रेक होते हैं, तो ड्राइवर साइड के बाएं साइड में एक गियर जैसा होता है, उसे खोलकर मतलब गियर लगाकर। तो इसका सही आंसर होगा गियर लगाकर, उसे लगाकर या उसे हटा के पार्किंग ब्रेक खोले जाते हैं। और दोस्तों एक बात और बता दूँ, जो गाड़ी के पार्किंग ब्रेक होते हैं वो कौन से पहिए को कनेक्ट होते हैं? पिछले वाले भाग से। जो गाड़ी के पिछले टायर होते हैं ना, पार्किंग ब्रेक जो लगते हैं वो गाड़ी के पिछले टायरों से लगते हैं। पार्किंग ब्रेक का अगले पहियों से या अगले टायरों से कोई लेना देना नहीं होता। वो जो ब्रेकिंग करेंगे, पार्किंग ब्रेक जो ब्रेकिंग करेगा वो सिर्फ पिछले पहियों को, पिछले वाले जो पहिए होते हैं उन्हें जाम करता है, अगला वालों को नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ छियासठ, प्राथमिक चालन में गाड़ियों के कितने चलने पर पंप का तेल बदल देना चाहिए? ऑप्शन ए एक हज़ार से पंद्रह सौ किलोमीटर, ऑप्शन बी पंद्रह सौ से दो हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन सी दो हज़ार से पच्चीस सौ किलोमीटर, ऑप्शन डी पच्चीस सौ से तीन हज़ार किलोमीटर। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी पंद्रह सौ से दो हज़ार किलोमीटर। जो प्राथमिक चालन होता है, मतलब पहली बार जब गाड़ी चलती है तो उसके जो पंप होता है, उसका जो तेल होता है उसे पंद्रह से दो हज़ार किलोमीटर के बीच चलने पर बदल देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ सड़सठ, कितना किलोमीटर पर ऑयल लेवल की जांच करनी चाहिए? ऑप्शन ए डेढ़ सौ किलोमीटर, ऑप्शन बी दो सौ किलोमीटर, ऑप्शन सी पाँच सौ किलोमीटर, ऑप्शन डी सात सौ किलोमीटर। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी पाँच सौ किलोमीटर। ऑयल जो लेवल होता है उसकी 500 किलोमीटर गाड़ी चलने पे जांच कर लेनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ अड़सठ, कितने किलोमीटर की यात्रा के बाद पंप के तेल को बदलने चाहिए? ऑप्शन ए नौ हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन बी दस हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन सी बारह हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन डी पंद्रह हज़ार किलोमीटर। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए नौ हज़ार किलोमीटर। पंप का जो तेल है उसे नौ हज़ार किलोमीटर के बाद बदल देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ उनहत्तर, पंप के तेल को किस स्थिति में रहने पर बदलना चाहिए? ऑप्शन ए ठंडा होने पर, ऑप्शन बी गर्म होने पर, ऑप्शन सी स्टार्ट होने पर, ऑप्शन डी पता नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन बी गर्म होने पर। पंप का जो तेल बदलना चाहिए वो गर्म होने पर बदलना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 170, फिल्टर गेज को कितने किलोमीटर की प्रत्येक यात्रा पर साफ करना चाहिए? ऑप्शन ए पाँच हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन बी सात हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन सी नौ हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन डी दस हज़ार किलोमीटर। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी नौ हज़ार किलोमीटर। जो फिल्टर गेज होता है उसकी प्रत्येक नौ हज़ार किलोमीटर चलने के पश्चात साफ कर देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ इकहत्तर, नए इंजन में नए इंजन के फिल्टर गेज को कितने किलोमीटर की यात्रा के बाद साफ करना चाहिए? ऑप्शन ए एक हज़ार से पंद्रह सौ किलोमीटर, ऑप्शन बी पंद्रह सौ से दो हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन सी दो हज़ार से पच्चीस सौ किलोमीटर, ऑप्शन डी पच्चीस सौ से तीन हज़ार किलोमीटर। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी दो हज़ार पंद्रह सौ से दो हज़ार किलोमीटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ बहत्तर, एयर क्लीनर का तेल कितने किलोमीटर की प्रत्येक यात्रा पर बदलना चाहिए? ऑप्शन ए पंद्रह सौ किलोमीटर, ऑप्शन बी दो हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन सी पच्चीस सौ किलोमीटर, ऑप्शन डी तीन हज़ार किलोमीटर। तो दोस्तों जो एयर क्लीनर होता है उसके तेल कितने किलोमीटर के बाद बदलना चाहिए? ऑप्शन डी तीन हज़ार किलोमीटर के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ तिहत्तर, हाई मेल्टिंग पॉइंट को कितने किलोमीटर की प्रत्येक यात्रा के बाद ग्रीसिंग करना चाहिए? ऑप्शन ए छः हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन बी सात हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन डी आठ हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन सी आठ हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन डी नौ हज़ार किलोमीटर। तो ये जो हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है इसकी कितने किलोमीटर के बाद ग्रीसिंग करनी चाहिए दोस्तों? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए छः हज़ार किलोमीटर। छः हज़ार किलोमीटर चलने के बाद हाई मेल्टिंग पॉइंट की ग्रीसिंग करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ चौहत्तर, ब्रेकर पॉइंट गैप की जांच कितने किलोमीटर होनी चाहिए? कितनी, ये कह रहा है एक सौ चौहत्तर में ब्रेकर पॉइंट गैप की साइज कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन ए बयालीस से पैंतालीस किलोमीटर, ऑप्शन बी बयालीस से अड़तालीस किलोमीटर, ऑप्शन सी पैंतालीस से अड़तालीस किलोमीटर, ऑप्शन डी अड़तालीस से पचास किलोमीटर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी बयालीस से अड़तालीस किलोमीटर नहीं है, सॉरी दोस्तों मैं किलोमीटर बोल रहा हूँ बार बार, यह है एम एम मिलीमीटर, बयालीस से अड़तालीस मिलीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ पचहत्तर, क्लच पेडल सॉफ्ट को प्रत्येक कितने किलोमीटर के बाद चेचिस ग्रीस करना चाहिए? ऑप्शन ए एक हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन बी दो हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन सी तीन हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन डी चार हज़ार किलोमीटर। तो जो ब्रेक पेडल होता है सॉफ्ट होती है उसकी कितने किलोमीटर की बाद चेचिस ग्रीस करना चाहिए? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी तीन हज़ार किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ छिहत्तर, रियल एक्सिल के ऑयल लेवल की जांच कितने प्रत्येक किलोमीटर के बाद करनी चाहिए? ऑप्शन ए छः हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन बी आठ हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन सी नौ हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन डी ग्यारह हज़ार किलोमीटर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए छः हज़ार किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ सतहत्तर, कितने दिनों पर ब्रेक एडजस्टमेंट की जांच जरूरी होती है? ऑप्शन ए एक सप्ताह पर, ऑप्शन बी पंद्रह दिनों पर, ऑप्शन सी एक महीने पर, ऑप्शन डी छः महीने पर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए एक सप्ताह पर। जो ब्रेक एडजस्टमेंट होते हैं उनकी हर सप्ताह, प्रत्येक सप्ताह पर जांच होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ अठहत्तर, एक्सेल केसिंग धोने में प्रयुक्त होता है? Option A petrol, option B diesel, option C मिट्टी तेल, ऑप्शन डी इनमें सभी। तो केसिंग जो एक्सल केसिंग होता है उसे धोने के लिए किसका प्रयोग होता है? ऑप्शन सी मिट्टी के तेल का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ नवासी, प्रत्येक कितने किलोमीटर की यात्रा पर स्टीयरिंग रॉड्स में चेचिस ग्रीस की जरूरत पड़ती है? ऑप्शन ए तीन हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन बी पाँच हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन सी छः हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन डी सात हज़ार किलोमीटर। तो कितने किलोमीटर के बाद जरूरत पड़ेगी स्टीयरिंग रॉड्स की चेचिस ग्रीस करने की? ऑप्शन ए तीन हज़ार किलोमीटर के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ अस्सी, स्टीयरिंग बॉक्स के ऑयल लेवल की माप कितने किलोमीटर की प्रत्येक यात्रा पर करनी चाहिए? ऑप्शन ए छः हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन बी तीन हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन सी चार हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन डी पाँच हज़ार किलोमीटर। तो स्टीयरिंग बॉक्स के लेवल की ऑयल लेवल की जांच कितने किलोमीटर के बाद होनी है? ऑप्शन ए छः हज़ार किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ इक्यासी, फ्रंट व्हील के वेयरिंग्स के ग्रीस की जांच की आवश्यकता कितने प्रत्येक किलोमीटर की यात्रा के बाद होती है? ऑप्शन ए दस हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन बी बारह हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन सी तीन हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन डी नौ हज़ार किलोमीटर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी बारह हज़ार किलोमीटर। जो फ्रंट के व्हील होते हैं, मतलब सामने वाले पहले वाले जो व्हील होते हैं, उनके बेयरिंग्स की जो ग्रीस की जांच करनी है वो प्रत्येक बारह हज़ार किलोमीटर के बाद करनी ज़रूरी होती है। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करना तथा चैनल को भी सब्सक्राइब करना। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।